हेलो मेरे foodies Cookified With Rani में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी Bread Pizza, वो भी बिना अवन के तवे पर ही। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये सिर्फ पाँच मिनट बनकर तैयार हो जाता है। आप चाहें तो सुबह के नाश्ते में या जो चार बजे चाय बनती है ना, आप उसमें बना के खा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मोस्ट इम्पॉर्टेंट कमेंट करना ना भूलें। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं।
मैंने यहाँ ली है वेज म्योनी, कटे हुए प्याज, शेजवान चटनी, टमाटर, कॉर्न, अमूल की मोज़रेला चीज़, ब्रेड, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। मैंने यहाँ ब्रेड ले लिए हैं। अब बारी बारी से सभी ब्रेड पर मैं शेज़वान चटनी लगाऊँगी। शेज़वान चटनी की जगह आप टमाटो सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं और वाइट ब्रेड की जगह आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। चटनी को पूरे ब्रेड पर अच्छे से फैलाएँगे और यहाँ मैंने सभी ब्रेड पर चटनी लगा ली है। और अब मैं इस पर डालूँगी बारीक कटे हुए प्याज। आप चाहें तो सभी सब्जियों को मिक्स करके भी ब्रेड पर लगा सकते हैं। सभी ब्रेड पर प्याज अच्छे से लग चुका है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। आपको जो सब्जी अच्छी लगती है आप उसमें वो भी ऐड कर सकते हैं। टमाटर के बाद अब इसमें डालेंगे कॉर्न। अब डालेंगे इसमें अमूल की मोज़रेला चीज़। चीज़ भी डल चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ टुकड़े हरी मिर्च के। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। थोड़ा सा डिज़ाइन मैंने इसमें म्योनी का दिया है, आप नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। आधा तो ये हो चुका है तैयार। अब पूरा तैयार करने के लिए हम इसे डालेंगे तवे पर और मैंने यहाँ एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं। बारी बारी से सभी Bread Pizza को हम गरम तवे पर रख देंगे पकने के लिए। सभी ब्रेड को हमने तवे पर रख दिया है। अब दो से तीन मिनट के लिए कम आंच पे ही इसे पकने देंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा पिज़्ज़ा तैयार हुआ या नहीं। ये देखिए, चीज़ मेल्ट हो चुकी है, मतलब हमारा पिज़्ज़ा तैयार हो चुका है।
बच्चों को सब्जियाँ खिलाने का ये सही तरीका है। आप इसमें और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं और बच्चे इसे मन से खाएंगे भी। Bread Pizza बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप मेरी Bread Pizza की रेसिपी जो कि इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी टैग कर सकते हैं। Cookified With Rani पर आप मुझे फीडबैक भी दे सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच और कमेंट में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब मिलेंगे हम अगली वीडियो में, तब तक बनाएं, खाएं और खिलाएं।